अस्सलाम वालेकुम Dear viewers, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं M L T hub with Kamran. कैसे हैं डियर व्यूवर्स? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। डियर व्यूवर्स, आज मैं दो टॉपिक्स पर बात करूंगा। एक है difference between diarrhoea and dysentery और जो दूसरा टॉपिक है वो है difference between amoebic and bacillary dysentery. दोनों टॉपिक्स जो हैं बड़े बेसिक टॉपिक्स हैं और अक्सर ये क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, वाइवा के पॉइंट ऑफ व्यू से या फिर इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से। और आज हम इन दो टॉपिक्स पर बात करेंगे कि डायरिया और डाइसेंट्री में क्या फ़र्क है और बेसिलरी और अमीबिक डाइसेंट्री में क्या फ़र्क है। तो डियर व्यूवर्स, चलते हैं और स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक।
डियर फ्रेंड्स, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिले।
ओके डियर व्यूवर्स, तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे हम difference between diarrhoea and dysentery. और जो डायरिया में सबसे पहली चीज़ होती है, जो मोशन होता है वो वाटरी मोशन होता है, आ, लेकिन उसमें ब्लड या म्यूकस नहीं होता। डाइसेंट्री में सिवियर मोशन होता है लेकिन उसमें म्यूकस और ब्लड भी मौजूद होता है फीसेस में, और जो इंटेस्टाइनल इन्फ्लामेशन है वो भी इसमें होती है। इंटेस्टाइन में इन्फ्लामेशन जो होती है वो सिवियर टाइप की हो जाती है। सेकंड नंबर डिफरेंस जो है, डायरिया में एब्डोमिनल क्रैम्प्स, मरोड़ या दर्द एब्डोमेन में नहीं होता। डाइसेंट्री में लोअर एब्डोमिनल क्रैम्प्स, मरोड़ भी होते हैं और दर्द भी होता है लोअर एब्डोमेन में। थर्ड नंबर डिफरेंस जो है, डायरिया जो है ये ई कोलाई की वजह से, एस्केरिशिया कोलाई जो कि ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है, वायरस की वजह से होता है। मोस्टली जो वायरस है उसमें norwalk virus हो गया, कोविड नाइन्टीन वायरस हो गया, rota virus हो गया, साइटोमेगेलो वायरस हो गया, तो इनकी वजह से भी डायरिया होता है। जार्डिया लेम्ब्लिया जो कि एक पैरासाइट है, I B S irritable bowel syndrome एक कंडीशन है मेडिकल, उसकी वजह से भी डायरिया होता है। मेडिकेशंस, एंटीबायोटिक के इस्तेमाल करने की वजह से भी डायरिया होता है और विब्रियो कॉलरा की वजह से भी डायरिया होता है। जो डाइसेंट्री है तो उसमें जो चीज़ें इन्वॉल्व हैं, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसमें है शाइजिला जो कि ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है, साल्मोनेला जो कि ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है, campylobacter जो कि ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है, ई कोलाई एस्केरिशिया कोलाई जो कि ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है और इसमें इंटीरो हेमोरेजिक ई कोलाई जो है जो कि ब्लडी डाइसेंट्री काज करता है, अमीबा जो कि प्रोटोजोआ है, पैरासाइट है सिंगल सेल्ड, तो ये भी डाइसेंट्री काज करता है। तो ये तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हो गए जो डायरिया और डाइसेंट्री काज करते हैं। इसके अलावा जो डिफरेंस है डायरिया में जो एंटीबायोटिक्स होते हैं तो ये कॉमनली यूज़ नहीं किए जाते। ज़्यादातर केसेस में डायरिया के लिए एंटीबायोटिक्स को यूज़ नहीं किया जाता, लेकिन डाइसेंट्री में आ, हमेशा एंटीबायोटिक्स जो है वो ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं।
जो पांचवा डिफरेंस है, डायरिया जो है वो इफ़ेक्ट करता है छोटे आंत को, स्मॉल इंटेस्टाइन को इफ़ेक्ट करता है, लेकिन डायसेंट्री जो है वो इफ़ेक्ट करता है लार्ज इंटेस्टाइन को, ठीक है, जो बड़ा बड़ी आंत होती है उसे इफ़ेक्ट करता है। सिक्स नंबर डिफरेंस जो है तो डायरिया में जो इंटेस्टाइनल एपिथेलियल सेल्स होते हैं अपर, तो वो इफ़ेक्ट होते हैं और इंटेस्टाइन का लूमन जो है अंदर का एरिया जो है वो भी इफ़ेक्ट होता है। और डायसेंट्री में जो है एपिथेलियल सेल जो है जो इंटेस्टाइन के हैं वो इफ़ेक्ट होते हैं और साथ में जो इंटेस्टाइनल ज़ख़म है, अल्सरेशन, वो भी बनता है डायसेंट्री में। जो सात नंबर डिफरेंस है वो है डायरिया की वजह से बहुत ज़्यादा कमज़ोरी, वीकनेस और डिहाइड्रेशन, पानी की कमी हो जाती है जिस्म के अंदर। डायसेंट्री में कमज़ोरी भी होती है, वोमिटिंग खे होती है और पानी की कमी भी वाक़ होती है जिस्म के अंदर। आठवां नंबर डिफरेंस जो है डायरिया में वो है कि डायरिया की ट्रीटमेंट जो है वो ओ आर एस की मदद से की जाती है, जो ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशंस होते हैं, ठीक है, तो उनकी मदद से की जाती है, जो कि साशे में भी अवेलेबल हैं, लिक्विड की फॉर्म में भी अवेलेबल होते हैं। एंटीबायोटिक्स भी दिए जाते हैं और कुछ होम रेमेडीज़ भी अप्लाई की जाती हैं, जो घर में जो टोटके होते हैं डायरिया के लिए, तो उससे भी फ़ायदा लिया जाता है। डायसेंट्री जो है तो इसकी ट्रीटमेंट ओ आर एस से, एंटीबायोटिक्स से, और एंटीबायोटिक्स हमेशा बैक्टीरियल इन्फेक्शन में यूज़ होंगे और अमीबिसाइडल ड्रग से भी डायसेंट्री का इलाज होता है। अगर जो ब्लड ब्लडी डायरिया, जो ब्लडी डायसेंट्री है, अगर वो एंटामीबा हिस्टोलिटिका की वजह से अगर हुआ हो तो उसके लिए फिर अमीबिसाइडल ड्रग्स जो हैं वो यूज़ की जाती हैं। अच्छा, नाइन नंबर डिफरेंस जो है तो डायरिया में टेम्परेचर कॉमन नहीं होता, लेकिन डायसेंट्री में टेम्परेचर कॉमन होता है, आमतौर पर टेम्परेचर इसमें मौजूद होता है। दसवां नंबर डिफरेंस जो है, डायरिया में कोई भी सेल डेथ नहीं होती इंटेस्टाइन के अंदर, लेकिन डायसेंट्री में सेल डेथ भी होती है। ग्यारह नंबर डिफरेंस जो है, डायरिया में जो पस सेल्स हैं माइक्रोस्कोप में वो बहुत कम नज़र आते हैं स्टूल स्पेसिमन में, लेकिन डायसेंट्री में पस सेल बहुत ज़्यादा इंक्रीज्ड होते हैं, न्यूमरस होते हैं माइक्रोस्कोप के नीचे जो स्लाइड में नज़र आते हैं जब स्टूल माइक्रोस्कोपी की जाती है। बारहवां नंबर डिफरेंस ये है कि डायरिया में मोस्टली जो पेशेंट होता है तो वो इतना ज़ोर नहीं लगाता जब वो स्टूल पास कर रहा होता है, लेकिन डायसेंट्री में जो पेशेंट है वो स्टूल पास करते हुए बहुत ज़्यादा ज़ोर लगा रहा होता है, स्ट्रेनिंग बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। तो ये था difference between diarrhoea and dysentery. Okay dear viewers, तो अभी डिस्कस करते हैं difference between amoebic dysentery and bacillary dysentery. Amoebic dysentery जो होती है ये काज होती है एंटामीबा हिस्टोलिटिका की वजह से, जो कि एक प्रोटोजोअल इन्फेक्शन है और एक सिंगल सेल पैरासाइट है। Bacillary dysentery काज होती है ग्राम नेगेटिव बैक्टीरियाज की वजह से, जिसमें शिजेला साल्मोनेला, campylobacter और एस्केरिशिया कोलाई शामिल है। और जो सबसे कॉमन बैक्टीरिया इन्वॉल्व है इसमें वो शाइजिला होता है। इसके अलावा amoebic dysentery का जो ऑनसेट होता है वो स्लो होता है, यानी जब भी ये पैरासाइट वाटर या फूड के थ्रू जिस्म के अंदर आता है तो साइन एंड सिम्टम अपीयर होने में काफ़ी दिन लग जाते हैं। लेकिन bacillary dysentery जब भी शाइजिला का बैक्टीरिया या बाकी बैक्टीरिया फूड की मदद से या वाटर की मदद से जिस्म के अंदर आते हैं तो साइन एंड सिम्टम अपीयर होने में कुछ ही घंटे लगते हैं और ये अपीयर हो जाते हैं। थर्ड नंबर डिफरेंस जो है, amoebic dysentery में ब्लड और म्यूकस मौजूद होता है और जो मोशन की अपीयरेंस होती है तो वो सेमी सॉलिड होती है। bacillary dysentery में ब्लड और म्यूकस होता है मोशन में, लेकिन मोशन का जो अपीयरेंस होता है वो लिक्विड होता है। फोर्थ नंबर डिफरेंस जो है, amoebic dysentery में जो मोशन का स्मेल होता है वो फिशी ऑर्डर होता है, बहुत ज़्यादा बू आती है। और जो bacillary dysentery होती है तो वो ऑर्डरलेस होता है, उसमें कोई बू नहीं होती मोशन में, ठीक है। फिफ्थ नंबर डिफरेंस जो है, less motion a day amoebic dysentery में जो पेशेंट होता है वो छः से आठ बार वॉशरूम जाता है दिन में, और bacillary dysentery में जो पेशेंट है वो दस से ज़्यादा मरतबा वॉशरूम अटेंड करने जाता है, तो इसमें मोशंस जो होते हैं वो इंक्रीज होते हैं। सिक्स नंबर डिफरेंस जो है, माइक्रोस्कोपिकली जब स्टूल को देखा जाता है amoebic dysentery में तो मोटाइल बैक्टीरिया जो मूवमेंट कर रहे होते हैं वो नजर आते हैं। अलबत्ता जो bacillary dysentery में जब स्टूल के स्पेसिमन को माइक्रोस्कोपिकली देखा जाता है तो नॉन मोटाइल बैक्टीरिया नजर आते हैं जो मूवमेंट नहीं करते। सेवन नंबर डिफरेंस ये है कि amoebic dysentery में एंटामीबा हिस्टोलिटिका को ग्रो नहीं किया जा सकता कल्चर में, लेकिन bacillary dysentery में शाइजिला को और साल्मोनेला को ग्रो कर कर सकते हैं हम। इसके अलावा इकोलाई को और campylobacter को भी ग्रो कर सकते हैं। और शाइजिला साल्मोनेला के लिए एक मखसूस एगर यूज़ होता है जिसे एस एस एगर कहा जाता है, साल्मोनेला शाइजिला एगर, और मैकॉनकी एगर पर भी इसको ग्रो हम कर सकते हैं। एट नंबर डिफरेंस जो है, जो ब्लड का कलर होता है amoebic dysentery में वो डार्क रेड होता है, अलबत्ता जो bacillary dysentery है उसमें ब्लड का कलर जो स्टूल में आता है वो ब्राइट रेड इन कलर होता है। नाइन नंबर डिफरेंस जो है, जो पी एच होता है amoebic dysentery में मोशन का वो एसिडिक होता है और bacillary dysentery में जो पी एच होता है वो अल्कलाइन होता है। टेन नंबर डिफरेंस जो है, तो माइक्रोस्कोपिकली जब स्टूल को देखा जाता है amoebic dysentery में तो आर बी सी जो है वो क्लम्प की फॉर्म में नजर आते हैं, गुच्छों की फॉर्म में नजर आते हैं। अलबत्ता bacillary dysentery में जब स्टूल को माइक्रोस्कोपिकली देखा जाता है तो आर बी सी डिस्क्रीट और एक दूसरे से जुदा जुदा नजर आते हैं। इलेवन नंबर डिफरेंस जो है, माइक्रोस्कोपिकली जब amoebic dysentery में स्टूल को चेक किया जाता है तो पस सेल्स, कुछ ही पस सेल्स नजर आते हैं, बहुत कम होते हैं। लेकिन bacillary dysentery में जब स्टूल को माइक्रोस्कोपिकली देखा जाता है तो न्यूमरस पस सेल नजर आते हैं, बहुत ज्यादा जो फील्ड होती है वो भरी होती हुई होती है पस सेल से, लोडेड पस सेल्स होते हैं। ट्वेल्व नंबर डिफरेंस जो है, amoebic dysentery में माइक्रोस्कोपिकली जब स्टूल को देखा जाता है तो उसमें चारकोट लाइडन क्रिस्टल्स जो हैं वो भी दिखाई देते हैं। लेकिन Bacillary dysentery में जो क्रिस्टल्स हैं वो नज़र नहीं आते, ठीक है। इसके अलावा amoebic dysentery में जो पैरासाइट एंटामीबा हिस्टोलिटिका है उसका जो फॉर्म नज़र आता है तो वो trophozoite और सिस्ट फॉर्म नज़र आता है। अलबत्ता bacillary dysentery में जब देखा जाता है माइक्रोस्कोपिकली स्टूल को तो उसमें नॉन मोटाइल बैक्टीरिया जो मूवमेंट नहीं करते वो बैक्टीरिया नज़र आते हैं। फोर्टीन नंबर डिफरेंस जो है, amoebic dysentery में जो वॉल्यूम होता है मोशन का वो बहुत ज़्यादा होता है, इंक्रीज्ड होता है। bacillary dysentery में वॉल्यूम जो मोशन का होता है वो कम होता है। फिफ्टीन नंबर डिफरेंस जो है, amoebic dysentery को ट्रीट किया जाता है एंटी प्रोटोजोअल ड्रग से जो मेट्रोनिडाजोल हैं और टीनिडाजोल हैं, और bacillary dysentery को ट्रीट किया जाता है ओ आर एस से, ओरल रिहाइड्रेशन सोल्यूशन से और एंटीबायोटिक्स से, और मोस्टली एंटीबायोटिक्स में जो सिप्रोफ्लैक्सिन है बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। सिक्सटीन नंबर डिफरेंस जो है, जो मोशन स्पेसिमन कलेक्ट किया जाता है amoebic dysentery में जो कंटेनर होता है तो उसके साथ जो amoebic dysentery का स्टूल होता है, जो स्पेसिमन होता है तो वो चिमटता नहीं है, वो स्टिकी नहीं होता। लेकिन bacillary dysentery के मोशन का ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वालिटी होती है कि वो स्टिक कर जाता है, वो स्टिकी होता है कंटेनर के साथ, वो मोशन या वो स्टूल का सैंपल जो होता है वो चिमट जाता है, ठीक है। सेवनटीन नंबर डिफरेंस जो है, amoebic dysentery में फीवर नहीं होता और bacillary dysentery में फीवर जो है वो मौजूद होता है। Thank you so much dear viewers video देखने के लिए। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, अपना ढेर सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।